Hello viewers, welcome to the another video of Himachal Mania. Himachal GK की इस सीरीज में आज हम हिस्ट्री का टॉपिक करने वाले हैं वो रहेगा HISTORY OF Kinnaur. तो स्टार्ट करते हैं हम आज के अपने टॉपिक को और सबसे पहले देखते हैं हम एंशिएंट HISTORY OF Kinnaur. तो सबसे पहले इसमें क्या लिखा हुआ है कि modern day Kinnaur was part of Bushehar princely state in the past. अब आपको पता है कि जो हमारी, अ, Himachal है वो डिफरेंट डिफरेंट प्रिंसली स्टेट्स में जो थी वो बंटी हुई थी। तो सबसे पहले जो हमारा किन्नौर है आज के टाइम पे वो किसका पार्ट था, तो बुशहर प्रिंसली स्टेट का पार्ट था। बुशहर जो आज के टाइम पे जो है कहाँ पे है, डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। और ये जो पूरी आप देख रहे हो, ये पूरी जो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है ना, ये किस कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता था, ये आता था महासू डिस्ट्रिक्ट में। मैंने आपको बताया हुआ है कि फिफ्टींथ अप्रैल 1948 को हमारे पूरे Himachal, जब हमारा Himachal फॉर्म हुआ था तो चार डिस्ट्रिक्ट थे। कौन कौन से, चंबा, मंडी, महासू एंड सिरमौर। और जो किन्नौर था वो महासू डिस्ट्रिक्ट का जो था वो पार्ट था। अब आप, अ, महासू ले लीजिए, किन्नौर शिमला वाला आप एरिया पूरा मान के चलिए, और ये पूरा एक डिस्ट्रिक्ट था। और इसमें डिफरेंट डिफरेंट तहसील्स भी होंगी। तो जो चीनी तहसील थी ना महासू डिस्ट्रिक्ट की, तो जो आज के टाइम पे किन्नौर है ना वो चीनी तहसील थी, और चीनी तहसील को अलग करके ही जो था आज के टाइम पे जो है वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। इसको जो है हम अभी फर्दर देखेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो प्रिमिटिव कास्ट जो है ना किन्नौर की, वो बोला जाता है कि कहाँ से उनका ओरिजिनेट हुआ, कहाँ से ओरिजिनेशन हुआ है उनका, तो दैविक लीला से जो है उनका ओरिजिनेशन हुआ है। नेक्स्ट एक बुक है, एक ग्रंथ है जिसका नाम है अमरकोश, जो कि आपको ध्यान में भी रखना है। अब ये जो पर्टिकुलर ग्रंथ है जिसका नाम है अमरकोश, इसमें जो है ना डिफरेंट ट्राइब्स के, डिफरेंट कास्ट के बारे में बताया गया है। डिफरेंट डिफरेंट कास्ट इसमें मेंशन है, और उनमें से एक कास्ट में जो मेंशन है उसका नाम क्या है, तो किन्नर कास्ट, मतलब कि किन्नर कास्ट भी जो है अमरकोश ग्रंथ में मेंशन्ड है। नेक्स्ट जो हिंदू के सैक्रेड टेक्स्ट हैं, तो वहां पे जो किन्नौर के पीपल्स को क्या बोल के जो है क्या बता के मेंशन किया गया है, तो अश्वमुखी। अश्वमुखी मतलब जिनका जो ऊपर वाला हिस्सा होता है शरीर का वो होता है घोड़े की तरह, हॉर्स की तरह। तो क्या बोला गया है हिंदू सैक्रेड टेक्स्ट में किन्नौर के लोगों को, तो अश्वमुखी। और हिंदी में इसको बोला जाता है किम प्लस नर। किम प्लस नर मीन्स किस प्रकार के नर हैं ये। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इसमें लिखा गया है कि जो तिब्बत के लोग हैं ना वो किन्नौर को क्या बोलते हैं, तो वो बोलते हैं खुन्नू। क्या बोलते हैं, खुन्नू। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और जो लद्दाख के लोग हैं वो क्या बोलते हैं किन्नौर के लोगों को, तो ये बोलते हैं किन्नौर के लोगों को मोना। अगेन मैं रिपीट करता हूं कि जो तिब्बत के लोग हैं वो किन्नौर के लोगों को बोलते हैं खुन्नू, और लद्दाख के लोग जो हैं वो किन्नौर के पीपल को बोलते हैं मोना। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि जो किन्नौर के इनहेबिटेंट थे, मतलब कि किन्नौर में जितने भी लोग रहने वाले थे ना वो कौन थे, तो वो थे खस। अब ये खस कौन थे, खस के बारे में थोड़ी सी अगर मैं आपको बैकग्राउंड बताऊं तो सबसे पहले हमारे हिम-, Himachal में, अ, अगर मैं बात करूं तो आर्यंस आए।
आर्यंस कहाँ से आई? ये आर्यंस जो ट्राइब थी ये आई सेंट्रल एशिया से। अब ये जो आर्यंस की तीसरी ब्रांच थी ना, आर्यंस में भी डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच थी और इनकी जो थर्ड ब्रांच थी उनका नाम था कौन? खस। ये आके कहाँ पे बसे थे? खस आके किन्नौर में बसे थे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, Rajput of Kinnaur were subcaste under Khas were divided into Kanet and Jat. अब ये क्या बोल रहा है, मैंने आपको बोला कि जो आर्यंस के थर्ड ब्रांच थी वो थे खस, ये खस राजपूत थे। अब अगेन जो खस राजपूत थे ये फर्दर डिवाइड हुए दो पार्ट्स में, कौन कौन से? एक थे कनेत और दूसरे थे जाड़। ये भी आपको चीज़ ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इसमें बोला गया है कि जो पांडवास थे ना, उन्होंने अपने 12 साल का जो वनवास था वो कहाँ पे स्पेंड किया था? किन्नौर में ही स्पेंड किया था। किन्होंने? पांडवास ने। नेक्स्ट कालिदास ने अपनी बुक कुमार संभवा में जो था किन्नर्स का मेंशन किया हुआ है, मतलब कि किन्नौर और वहाँ के लोगों का जो है मेंशन किया हुआ है। तो इसमें एक, एक फैक्ट आपको क्या ध्यान में रखना है कि जो कालिदास ने जो है कौन सी बुक लिखी गई, उसने कौन सी बुक लिखी है, तो कुमार संभवा। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, Kumar Sambhava is written by Kalidas. जैसे हमने पहले पढ़ा था कि अष्ट अध्याय is written by Panini, तो ऐसी चीज़ आप, आपको तीन चार बुक्स हैं सारी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्या बोला गया है कि in Vayu Puran Kinnars were mentioned as inhabitant of Mahanand mountains. अब जो वायु पुराण है ना उसमें किन्नर्स मतलब किन्नौर को जो है किन्नौर के लोगों को बताया गया है कि ये कहाँ के वासी हैं, महानंद माउंटेन्स के वासी हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको किन्नौर के बारे में ध्यान में रखनी है, जो टाइम टू टाइम एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें इस्टेब्लिशमेंट ऑफ किन्नौर की, तो किन्नौर को इस्टेब्लिश करने वाले किंग का नाम था प्रद्युमन। ये चंद्रवंशी किंग थे और कहाँ से आए थे, तो ये बनारस से आए थे। इन्होंने जो था बुशहर प्रिंसली स्टेट को इस्टेब्लिश किया था और कामरू को जो था अपनी इन्होंने कैपिटल बनाया था। अब देखो ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ कि जो आज के टाइम पे किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है वो किसका पार्ट था, तो ये था बुशहर प्रिंसली स्टेट का पार्ट। अब जिसने बुशहर, बुशहर प्रिंसली स्टेट को स्टैब्लिश किया होगा उसी ने जो है वही फाउंडर रहे होंगे किन्नौर डिस्ट्रिक्ट के। तो क्या बताया मैंने, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट आपने क्या ध्यान में रखना है कि किसने इसको स्टैब्लिश किया था, तो प्रद्युमन ने इनको स्टैब्लिश किया था और ये चंद्रवंशी किंग थे जो बनारस से आए थे। अब प्रद्युमन के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ तो ये किसके जो थे बेटे थे, तो श्री कृष्ण के बेटे थे प्रद्युमन। और इनकी जो माता थी उनका नाम क्या था, तो रुक्मणी जो थी वो माता जी थी किनकी, प्रद्युमन की। और इससे पहले हमने रुक्मणी कुंड भी पढ़ा, रुक्मणी कुंड हमने कहाँ पे पढ़ा, तो वो पढ़ा हमने बिलासपुर में। अब जो हमारे राजा वीरभद्र सिंह जी थे वो भी इसी वंश से बिलोंग करते थे और इस, वो इसी वंश के वन थर्टी फर्स्ट डिसेंडेंट थे और उनका जो है वो कोरोनेशन हुआ था जैसे बाकी किंग्स का होता है। अब आपको ध्यान में कैसे रखना है कि जब प्रद्युमन आए थे तो उन्होंने कैपिटल जो थी कामरू इस्टेब्लिश की थी, कैसे ध्यान में रखोगे आप। अब प्रद्युमन के आपने लास्ट थ्री वर्ड्स लर्न रखने क्या है, ये मैन, मैन जो करते हैं काफ़ी काम करते हैं, मतलब कि कामरू। तो इनके आपने फर्स्ट लास्ट के थ्री वर्ड्स लेने हैं Praduman के और फर्स्ट थ्री वर्ड्स आपने जो है कामरू के ध्यान में रखने हैं। तो मैन जो है काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं। तो Praduman ने कौन सी कैपिटल इस्टेब्लिश की थी? तो कामरू जो थी कैपिटल इस्टेब्लिश की थी। अब नेक्स्ट क्या हम पढ़ेंगे इन्फ्लुएंस ऑफ बुद्धिज्म रिलीजन। अब होता क्या है कि अभी अभी आज के टाइम पे भी जो किन्नौर में मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो कौन से धर्म को फॉलो करती है? तो बौद्ध धर्म को जो है वो फॉलो करती है। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये जो धर्म था ये कब जो है प्रीच किया गया, काफ़ी ज़्यादा फैला किन्नौर में, तो सेवन टू टेंथ सेंचुरी के बीच में ना under the influence of Guga empire जो था बुद्धिज्म और जो भोटी लैंग्वेज है वो इस्टेब्लिश हुई कहाँ पे? किन्नौर में। एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, सिंपली पूछा जाता है कि ये बताइए कि किन्नौर में जो था वो बौद्ध धर्म कब जो था कौन किस किस सेंचुरी के बीच में जो था काफ़ी ज़्यादा फैला, तो seven to tenth century simply आपको ध्यान में रखना है। Next, modern day Kinnaur was tehsil of Mahasu district. ये चीज़ मैं आपको बता ही चुका हूँ, जो आज के टाइम पे किन्नौर है वो पहले किसकी तहसील थी, तो महासू डिस्ट्रिक्ट की एक तहसील थी। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको ध्यान से देखना। On twenty first April 1960 Chini tehsil was carved out from Mahasu district and Kinnaur emerged as sixth district of the state by the name of Kinnaur. अब ये लाइन क्या बोल रही है कि ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 1960 को क्या हुआ कि जो महासू डिस्ट्रिक्ट की चीनी तहसील थी उसको अलग किया गया महासू डिस्ट्रिक्ट से और किन्नौर को जो है अलग एक जो है डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया और किन्नौर जो है एज एन सिक्स्थ डिस्ट्रिक्ट जो है वो Himachal का पार्ट बना। अब तक हमने कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट पढ़ लिए, हमने देखो पूरी जर्नी अगर अभी तक हम आपको Himachal की बताऊं तो फिफ्टींथ अप्रैल 1948 इस दिन हमारा Himachal हुआ इस्टेब्लिश। इस दिन थे हमारे चार डिस्ट्रिक्ट, चंबा, मंडी, महासू और सिरमौर। उसके बाद हमने कौन सा डिस्ट्रिक्ट की हिस्ट्री अभी तक पढ़ ली है, तो बिलासपुर की हिस्ट्री हमने पढ़ ली है। और फर्स्ट जुलाई 1954 को जो बिलासपुर को जो था Himachal का पार्ट बना दिया गया था। तो इन चार डिस्ट्रिक्ट के बाद बिलासपुर जो है कौन सा डिस्ट्रिक्ट बना था Himachal का, तो एज एन फिफ्थ डिस्ट्रिक्ट बना था। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 1960 को हम क्या पढ़ रहे हैं कि जो महासू डिस्ट्रिक्ट था ये पूरा, इसकी जो चीनी तहसील थी इसको अलग किया गया और किन्नौर डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। तो ये जो है एज एन सिक्स्थ डिस्ट्रिक्ट बना हमारे Himachal का, कौन सा किन्नौर डिस्ट्रिक्ट जो था सिक्स्थ डिस्ट्रिक्ट बना हमारे Himachal का। तो इतनी चीज़ जो है आपको किन्नौर के बारे में फिलहाल ध्यान रखनी है। और जो ये ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 1960 है ना, इस पर्टिकुलर डेट को आप कैसे ध्यान में रख सकते हो, जो ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल है ना वो सेलिब्रेट किया जाता है as an civil services day. मैंने आपको क्या बताया कि ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल जो है आप इसको कैसे ध्यान में रख सकते हो, ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को मनाया जाता है हमारा सिविल सर्विसेज डे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं मेडिवल History Of Kinnaur की ना, तो सबसे पहले देखो इसमें पॉइंट क्या लिखा हुआ है कि along with Bilaspur and Sirmaur Kinnaur was one of the three power for Shimla hill state. तो शिमला हिल स्टेट की जो पावर्स थी ना, तो वो तीन पावर्स थी, बिलासपुर और सिरमौर, और उसके साथ किन्नौर भी जो थी वो one of the three powers थी किसकी, शिमला हिल स्टेट की।
नेक्स्ट अगर किंग की मैं बात करूं तो वो थे किंग चतर सिंह। अब ये जो किंग चतर सिंह थे ना, ये वन हंड्रेड एंड टेंथ किंग थे बुशहर प्रिंसली स्टेट के, और इन्होंने अपनी जो कैपिटल थी वो ट्रांसफर की थी कामरू टू सराहन। अब देखो ये जो कैपिटल है बुशहर प्रिंसली स्टेट की, सेकंड बार जो है वो शिफ्ट हो रही है। पहली जो कैपिटल थी वो कौन सी थी, तो वो थी कामरू, जो किसके द्वारा इस्टेब्लिश की गई थी, किंग Praduman द्वारा। ये कैसे ध्यान में रखनी है मैंने आपको बता दी। और दूसरी जो कैपिटल शिफ्ट हो रही है वो सराहन शिफ्ट हो रही है, और वो किसके द्वारा शिफ्ट हो रही है, चतर सिंह द्वारा। तो इसको आप देखो आपने कैसे ध्यान में रखना है। चतर सिंह के आपने फर्स्ट फोर वर्ड लेने चैट, तो आज के टाइम पे चैट के थ्रू ही जो है सारा काम हो जाता है, तो चैट के थ्रू काम सारा हो जाता है। तो काम मीन्स कामरू और सारा मीन्स सराहन। तो चतर सिंह ने Kamru to Sarahan capital shift की थी। अब एक चतर सिंह जो थे हमने चंबा डिस्ट्रिक्ट में भी पढ़े थे, उनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट था, तो जब 1678 एडी में औरंगजेब ने सारे हिंदू मंदिर गिराने की जो थे ऑर्डर दिए थे, तो जो चंबा के किंग थे चतर सिंह, उन्होंने जो था मंदिर गिराने से मना कर दिया था और जो वहाँ के गुंबद थे और बड़े बड़े कर दिए थे। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट किंग है बुशहर के, काफ़ी इंटरेस्टिंग किंग है, वो है केहरी सिंह। अभी जो केहरी सिंह है ये बेटे थे चतर सिंह जी के। अब ये सबसे मोस्ट इन्फ्लुएंशियल किंग थे बुशहर के ना, और इनको जो था अजाना बाहू के नाम से जाना जाता था। अजाना बाहू क्यों? जैसे लॉर्ड राम को भी जो था अजाना बाहू बोला जाता था। अब ये जो थे खड़े होके अपने जो घुटने अपने नीज को टच कर सकते थे। उसके बाद इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है कि इनको छत्रपति की जो थी वो उपाधि दी गई थी। किसके द्वारा दी गई थी? तो मुगल किंग औरंगजेब द्वारा इनको छत्रपति की उपाधि दी गई थी। अब इनके टाइम पे क्या हुआ कि तिब्बत लद्दाखी मुगल युद्ध हुआ, तिब्बत लद्दाखी लद्दाखी मुगल बैटल हुई, और केहरी सिंह ने किसकी जो थे किसका साथ दिया, तो तिब्बत का साथ दिया। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि जो तिब्बत लद्दाखी युद्ध हुआ था उसमें केहरी सिंह ने किसका साथ दिया था, इन्होंने तिब्बत का साथ दिया था। तो उसके बाद क्या हुआ कि जो हैंगरैंग वैली थी इन जो केहरी सिंह को वो गिफ्ट में दे दी गई तिब्बत द्वारा कि आपने हमारा हेल्प की तो हम आपको जो है वो हैंगरैंग वैली गिफ्ट में देते हैं। और उसके बाद इनके बीच में एक ट्रीटी भी साइन हुई थी, ये ट्रीटी भी इंपॉर्टेंट है, एक्चुअली इसकी जो टर्म्स थी वो इंपॉर्टेंट है। तो इस ट्रीटी के मुताबिक जो है जो बुशहर प्रिंसली स्टेट था और तिब्बत था, इन दोनों के बीच में जो है वो फ्री ट्रेड जो है वो स्टार्ट हो गया था। और अभी आप आगे पढ़ेंगे कि 1683 एडी के अराउंड ना यहाँ पे जो है वो लवी फेयर स्टार्ट किया गया। और लवी फेयर एग्जाम में पूछा जाता है कि किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये एक ट्रेड फेयर है और ये Himachal का ओल्डेस्ट फेयर है, मतलब कि सबसे पुराना फेयर है। तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि जो ग्रैंडसन है चतर सिंह के, उनका नाम था कल्याण सिंह। उन्होंने जो था कल्याणपुर कैपिटल शिफ्ट की बुशहर प्रिंसली स्टेट की। तो ये तो जो है इजी है लर्न रखना, क्योंकि कल्याण सिंह ने कहाँ कैपिटल शिफ्ट की, कल्याणपुर। और ये जो है थर्ड टाइम जो है कैपिटल शिफ्ट हो रही है बुशहर प्रिंसली स्टेट की। नेक्स्ट अगर हम बात करें मॉडर्न History Of Kinnaur की, तो मॉडर्न History Of Kinnaur में सबसे पहले हम पढ़ेंगे गोरखा अटैक।
अब कहरी सिंह के बाद उनके माइनर बेटे जिनका नाम था महेंद्र सिंह, वो किंग बने। अब जिस टाइम वो किंग बने, एक तो वो माइनर थे और दूसरा इनके टाइम पे क्या हिस्टोरिक हुआ कि गोरखाओं का अटैक हो गया। जो महेंद्र सिंह थे 1803 से 1815 एडी तक किंग रहे। अब इनके टाइम पे जब गोरखाओं का अटैक हुआ तो ये जो थे कहाँ पे जाके छुप गए, कहाँ पे जाके उन्होंने रिफ्यूज लिया, तो कामरू में जाके उन्होंने रिफ्यूज लिया। और जो बुशहर था और ये 1803 से लेके 1815 एडी तक किसके अंडर रहा, तो गोरखाओं के अंडर रहा। उसके बाद जो पूरी ये वॉर थी गोरखाओं की और बुशहर प्रिंसली स्टेट की, इसको किसने लीड किया, किसने मैनेज किया, तो दो वजीर जिनका नाम आपने ध्यान में रखना है, तो वजीर टीकाराम और दूसरे थे Badri Prasad, were led the war against Gorkhas. और एंड में कैसे जो था गोरखा के इन्वेजन को रोका गया, तो एक ब्रिज था, उस ब्रिज का नाम था वांगटू ब्रिज। वांगटू ब्रिज बना था सतलुज रिवर पे, उसको जो था एट लास्ट डिस्ट्रॉयड किया गया और गोरखाओं को जो था वो अटैक करने से बुशहर पे रोका गया। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें रामपुर बुशहर की ना, तो एक और किंग आए, तो उनका नाम था किंग राम सिंह। उन्होंने जो था बुशहर से अपनी, बुशहर की जो कैपिटल थी वो सराहन से शिफ्ट की कहाँ पे, रामपुर, और रामपुर टाउन को जो था इस्टेब्लिश किया। अब ये देखो, ये जो रामपुर टाउन है ना, इसको जो है आप कैसे ध्यान में रखोगे, तो किंग राम सिंह ने इसको इस्टेब्लिश किया, तो इसको लर्न करना बहुत ज़्यादा ईजी है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें रिवोल्ट ऑफ 1857 की ना, तो रिवोल्ट ऑफ 1857 में क्या इंपॉर्टेंट है, तो जो बुशहर प्रिंसली स्टेट के किंग थे जिनका नाम था शमशेर सिंह, इन्होंने जो था अंग्रेजों की हेल्प नहीं की थी 1857 के रिवोल्ट में। अब जहां तक मेरे को याद है पूरी HIMACHAL की हिस्ट्री में ना, तो यही एक किंग थे जिन्होंने जो था अंग्रेजों की हेल्प नहीं की थी 1857 के रिवोल्ट में। और यही जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से किंग थे बुशहर प्रिंसली स्टेट के, तो ये थे शमशेर। तो इनके तो नाम में शेर आ रहा है तो किसी से डरते नहीं थे, ऐसे जो है आप इनको ध्यान में रख सकते हो। और इनकी जो कंप्लेंट थी कि वो किसने की थी अंग्रेजों के साथ, तो डीसी थे शिमला के उस टाइम विलियम हे, तो उन्होंने जो था इनकी शिकायत लगाई थी अंग्रेजों से कि इन्होंने जो था हेल्प नहीं की है हमारी 1857 रिवोल्ट में। अब जो 1857 का रिवोल्ट है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जो है हम अलग से कवर करेंगे। उसमें जितनी भी प्रिंसली स्टेट थे उनके इंपॉर्टेंट किंग्स, उस टाइम कौन से वजीर थे, कौन कौन से डीसी रहे हैं, कौन कौन से पुलिस कमिश्नर रहे हैं अंग्रेजों के, वो सारा जो है हम अलग से पढ़ेंगे। अब लेकिन फिलहाल इतना जो है आप इनके बारे में ध्यान रखो। और कैसे ध्यान में रखोगे कि कौन शिमला के डीसी थे, तो हे आप इसको ध्यान में रखोगे कि इन्होंने बोला हे तूने हमारी हेल्प नहीं की, ऐसे भी जो है आप इनको ध्यान में रख सकते हो। ये भी बोला जाता है कि शमशेर सिंह ने जब गद्दी संभाली थी तो ये माइनर थे और छोटे होते से ही इन्होंने जो था ब्रिटिश की पॉलिसी देखी थी अंग्रेजों की कि कैसी इनकी हार्श पॉलिसीज थी, तो इन्होंने उस चीज़ का बदला लेने के लिए ही जो था 1857 के रिवोल्ट में अंग्रेजों की हेल्प नहीं की थी।
कुछ और फैक्ट्स जो हमें शमशेर सिंह के बारे में पढ़ने हैं वो ये, एक तो हमने ये देख लिया कि 1857 के रिवोल्ट में इन्होंने जो था ब्रिटिश की हेल्प नहीं की थी। अब इनके खुद के विरुद्ध ही ना 1859 एडी में जो था वो रिवोल्ट हो गया था। इनकी प्रजा ने इनके विरुद्ध जो था वो रिवोल्ट किया। अब क्यों किया, उसका क्या रीजन था? तो इनके एक वजीर थे जिनका नाम था मुंशी लाल। ये इनका जो नेम है आपको ध्यान में रखना है, वजीर कौन थे? मुंशी लाल। इन्होंने क्या किया, 1854 एडी में एक रेवेन्यू टैक्स जो था वो लेवी कर दिया। अब ये जो रेवेन्यू टैक्स था ये पसंद नहीं आया यहाँ की प्रजा को, तो यहाँ की प्रजा ने शमशेर सिंह के विरुद्ध जो था वो विरोध कर दिया। और उसके बाद वहाँ की जो जितनी भी पब्लिक थी उन्होंने बोला कि हम आपको जो है किंग नहीं देखना चाहते हो, तो आप जो हो गद्दी से हट जाइए। तो उसके बाद इन्होंने जो था अपने बेटे, मतलब इनके बेटे को जो था वो किंग बनाया गया। अब इनके बेटे का क्या नाम था, तो टीका रघुनाथ सिंह जो थे वो शमशेर सिंह के बेटे थे, इनको जो है किंग बनाया गया। और इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है कि 1895 एडी में इन्होंने जो था चीनी तहसील को इस्टेब्लिश किया था। अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है क्यों, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जो महासू डिस्ट्रिक्ट की चीनी तहसील थी उसको अलग करके ही जो है वो क्या बनाया गया था, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। तो चीनी तहसील किसके द्वारा इस्टेब्लिश की, की गई थी, तो टीका रघुनाथ सिंह द्वारा इस्टेब्लिश की गई थी। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट किंग है वो है पदम सिंह। अब 1914 एडी में ब्रिटिश ने जो था पदम सिंह जी को जो था किंग बनाया था। ये जो थे लास्ट किंग थे बुशहर प्रिंसली स्टेट के। इतनी चीज आपको ध्यान में रखनी है। मैंने आपको बताया फर्स्ट किंग और लास्ट किंग, जितने भी प्रिंसली स्टेट हम पढ़ेंगे सबके आपको ध्यान में रखने हैं। तो बुशहर प्रिंसली स्टेट के लास्ट किंग कौन थे, पदम सिंह। तो उसके बाद इ-, ए, दो फैक्ट आपको क्या इनके बारे में ध्यान में रखने हैं। इनके टाइम पे दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी, एक तो मास्टर अन्नूलाल और दूसरे सत्यदेव बुशहरी। तो इन दोनों के एफर्ट से पदम सिंह जो थे वो रेडी हो गए थे कि बुशहर प्रिंसली स्टेट को इंडियन यूनियन के साथ मिलाया जाए। और एट द एंड 1948 एडी में बुशहर प्रिंसली स्टेट जो था इंडिया का पार्ट बन गया था। दो पर्सनैलिटीज अगेन मैं आपको रिपीट करता हूँ, मास्टर अनुलाल और सत्यदेव बुशहरी, इन दोनों के जो है आपको नेम जो है ध्यान में रखने हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन्होंने क्या किया था, तो इनकी एफर्ट से ही जो था वो बुशहर प्रिंसली स्टेट जो था वो इंडियन यूनियन में मिलाया गया था। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट किंग है वीरभद्र सिंह जी। शायद ही कोई हो जो इनको नहीं जानता हो। ये रिकॉर्ड छह बार जो है Himachal के जो था सीएम रहे हैं। और इन जो ये किसके बेटे थे, तो ये पदम सिंह के बेटे थे और वन थर्टी फर्स्ट डिसेंडेंट थे ये अपनी फैमिली के, मतलब पूरा जो एक कृष्ण वंश था, चंद्रवंशी जो पूरा ही वंश चलता आ रहा था, इसके वन थर्टी फर्स्ट डिसेंडेंट थे। और इनका जो है प्रॉपर कोरोनेशन हुआ है जैसे बाकी किंग्स का पुराने टाइम पे किया जाता था। उसके बाद इनके बेटे विक्रमादित्य जी जो अभी भी एमएलए हैं और शिमला रूलर से वो एमएलए हैं और अपनी सेवाएं जो हैं वो दे रहे हैं। तो ये थी पूरी बुशहर प्रिंसली स्टेट की हिस्ट्री। होप करता हूँ आपको वीडियो जो है हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो टाइमली मिलती रहे। तो इसमें बहुत ज़्यादा फैक्ट्स हैं और टाइम टू टाइम जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो अगेन इस वीडियो को रिवाइज कीजिए। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.